दोस्तों, अंतरिक्ष में अपने spacecraft या इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर रहकर एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में रिसर्च करना तो काफी आसान है, लेकिन असली खतरा तो धरती से स्पेस में जाने और वहां से वापस आने में होता है, क्योंकि जाते वक्त एस्ट्रोनॉट्स को पृथ्वी की ग्रेविटेशनल फोर्स की विपरीत दिशा में उड़ना पड़ता है और आते वक्त वातावरण में एंटर करने के दौरान गर्म हवाओं की गर्मी, दबाव और घर्षण का सामना करना पड़ता है। और इस दौरान हुई एक भी छोटी सी गलती भी spacecraft में सवार अंतरिक्ष यात्रियों की जान तक ले सकती है। इसलिए एस्ट्रोनॉट्स के साथ कई एक्सपर्ट्स का क्राउन क्रू इस बात का ख्याल रखता है कि टेक ऑफ और लैंडिंग सही से हो जाए। और आज के इस वीडियो में हम space travel के इस विज्ञान को आसान शब्दों में समझेंगे, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। दोस्तों, बचपन में पटाखे वाला रॉकेट जलाकर शायद आप में से कई लोगों ने सपना देखा होगा कि मैं तो बड़ा होकर रॉकेट में सवार होकर अंतरिक्ष में जाऊंगा। यानी ये बात तो हम सभी को पता होती है कि रॉकेट ही वो व्हीकल है जिसकी मदद से स्पेस में पहुंचा जाता है। लेकिन क्या आपको पता है स्पेस में जाने के लिए आप रॉकेट में नहीं बैठ सकते, लेकिन इसके लिए आपको spacecraft की जरूरत पड़ती है। अब आप कहेंगे कि फिर रॉकेट किस काम का, तो यहाँ समझने वाली बात यह है कि स्पेस में जाने के लिए रॉकेट और spacecraft दोनों की जरूरत होती है, क्योंकि एक spacecraft में ही एस्ट्रोनॉट्स स्पेस एक्सपेरिमेंट के लिए जरूरी चीजें होती हैं जिसे अंतरिक्ष में पहुंचाने का काम रॉकेट करता है। तो अब हम जानते हैं कि rocket kaise kaam karta hai. इस प्रक्रिया को समझने के लिए सबसे पहले जानते हैं कि आखिर रॉकेट काम कैसे करता है। तो दोस्तों, आपने स्कूल में न्यूटन का थर्ड लॉ ऑफ मोशन तो जरूर पढ़ा होगा। इसके मुताबिक हर एक्शन का एक वेल और अपोजिट रिएक्शन होता है। वैसे जब गन से बुलेट फायर की जाती है तो बंदूक से गोली पर आगे की ओर एक्सेलरेशन फोर्स लगता है और गोली भी बंदूक पर पीछे की ओर बराबर फोर्स लगाती है, जिसे रिकॉयल फोर्स कहा जाता है, जिस वजह से बंदूक चलाने वाले व्यक्ति के कंधे पर झटका लगता है। इसके अलावा जैसे हम जमीन पर बॉल उछालते हैं, तब जिस स्पीड से हम बॉल को नीचे मारते हैं उतनी ही स्पीड से ऊपर की ओर उछलती है। एक रॉकेट भी न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन के इसी सिद्धांत पर काम करता है। ढेर सारे ईंधन का कंबशन से रॉकेट थ्रस्ट पैदा करता है, जिसके इस्तेमाल से जमीन से उठता है और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल की विपरीत दिशा में आगे बढ़ता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि लॉन्च पैड से ही निकला ये गोलाकार यान रॉकेट नहीं होता, बल्कि उसके पास में लगे इन ट्विन इंजन को रॉकेट कहा जाता है, जिसका काम सिर्फ अपने पेलोड को स्पेस में पहुंचाना होता है। इस पेलोड में spacecraft में बैठे एस्ट्रोनॉट्स, सैटेलाइट या फिर साइंटिफिक इक्विपमेंट होते हैं। दुनिया में मौजूद हर इंजन की तरह रॉकेट को भी काम करने के लिए ईंधन की जरूरत होती है। जब ये ईंधन जलता है तब उसमें से गर्म गैस निकलती है। अपनी सीधी बनावट की वजह से रॉकेट इंजन इन गैसों को नीचे की ओर छोड़ता है, जिससे एक धक्का यानी कि थ्रस्ट पैदा होता है और रॉकेट हवा में उड़ने लगता है। और आप सोच रहे होंगे कि ये धक्का कितना पावरफुल होता है, तो बता दें कि spacecraft के पास लगे ट्विन सॉलिड रॉकेट साथ मिलकर करीब 5.3 मिलियन पाउंड्स थ्रस्ट पैदा करते हैं, जो 44 मिलियन हॉर्स पावर जितना होता है। इतने पावर को उत्पन्न करने के लिए एक साथ 14,706 एक्सल डीजल लोकोमोटिव इंजन करीब 4 लाख कार्स की जरूरत पड़ेगी। साथियों, एक रॉकेट और एरोप्लेन के इंजन में सबसे बड़ा फर्क ये होता है कि एरोप्लेन को अपने फ्यूल को जलाने के लिए हवा में मौजूद ऑक्सीजन की जरूरत होती है, वहीं दूसरी तरफ ये रॉकेट को स्पेस में उड़ना होता है, इसलिए ईंधन को जलाने के लिए जरूरी ऑक्सीडाइजर्स अपने साथ लेकर उड़ता है ताकि इसके इंजन को बाहर से ऑक्सीजन लेने की जरूरत ना पड़े। एक रॉकेट के इंजन में मुख्यतः दो प्रकार के ईंधन का प्रयोग किया जाता है, लिक्विड फ्यूल और सॉलिड फ्यूल। इस फ्यूल को ले जाने के लिए spacecraft और रॉकेट इंजन के साथ एक एक्सटर्नल टैंक, फ्यूल टैंक जुड़ा होता है और spacecraft को पृथ्वी के वातावरण से बाहर स्पेस में सही जगह पर पहुंचाने के बाद रॉकेट spacecraft से अलग हो जाते हैं और यहां से spacecraft अपने जर्नी पर निकल जाता है। शायद इस एक्सप्लेनेशन से आप रॉकेट के काम करने की प्रक्रिया के बारे में तो समझ चुके होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं spacecraft की तरफ। साथियों, एक spacecraft एरोप्लेन की तरह नहीं होता है जिसमें एस्ट्रोनॉट्स के रहने और खाने पीने और सोने के लिए जरूरी सभी फैसिलिटीज उपलब्ध होती हैं। एक हवाई जहाज की कॉकपिट की तरह ही spacecraft के आगे हिस्से में इसका पूरा कंट्रोल सिस्टम लगा रहता है। इसमें बैठकर पायलट एस्ट्रोनॉट्स spacecraft को कंट्रोल कर सकते हैं। साथियों, जैसा कि हमने आपको बताया कि रॉकेट spacecraft को अंतरिक्ष में पहुंचाकर उससे अलग हो जाता है। उसके बाद पायलट एस्ट्रोनॉट्स के हाथ में अपने spacecraft का कंट्रोल आता है और वो spacecraft उड़ाकर क्रू मेंबर को अंतरिक्ष में जरूरी जगह पर ले जाते हैं, क्योंकि इससे पहले ग्राउंड पर बैठे नेविगेशन टीम इस लॉन्च को कंट्रोल कर रही होती है। इस spacecraft में एडवांस टेक्नोलॉजी की मशीन्स लगी होती हैं, जिसका इस्तेमाल करके एस्ट्रोनॉट्स अंतरिक्ष में एक्सपेरिमेंट करते हैं। इस spacecraft और रॉकेट के लॉन्च के लिए तीसरी जो जरूरी चीज होती है वो है लॉन्च पैड। आप भी जानते हैं कि ये कितनी ज्यादा हीट छोड़ने वाले रॉकेट को बिल्डिंग की छत से तो उड़ाएंगे नहीं, इसलिए स्पेशली लॉन्च पर्पज के लिए डिजाइन किया जाता है लॉन्च पैड। साथियों, लॉन्च पैड को प्लेटफॉर्म होता है जिसकी मदद से spacecraft को आसमान की तरफ एक स्ट्रेट लाइन में प्रोजेक्ट किया जाता है। अब पेलोड जितना ज्यादा होता है, लॉन्च के स्टेजेस उतने ही ज्यादा होते हैं। इस लॉन्च पैड पर rocket और spacecraft के सेटअप होने के बाद इसे नेविगेशन टीम स्पेस सेंटर में बैठकर आसानी से कंट्रोल कर सकती है। ठीक वैसे ही जैसे आपने मूवीज में कैमरे में बैठे वैज्ञानिक को लॉन्च के वक्त five four three two one launch कहते हुए सुना होगा। दोस्तों, अभी उतनी टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं कर पाई कि एस्ट्रोनॉट्स पृथ्वी से ज्यादा दूर जा पाएं, इसलिए वो पृथ्वी के आसपास अंतरिक्ष में अपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं और कई बार एस्ट्रोनॉट्स के स्पेस शटल सीधा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर जाकर लैंड करते हैं, जहां पर उनके रहने, खाने पीने और सोने से लेकर एक्सपेरिमेंट के लिए मॉडर्न इक्विपमेंट सब कुछ मौजूद होता है। अब इस इतने बड़े स्पेस स्टेशन को बनाया कैसे गया, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। फिलहाल बात करते हैं कि अंतरिक्ष में अपने टास्क पूरे करने के बाद एस्ट्रोनॉट्स फिर से धरती पर लौटते कैसे हैं। यह आप में से कुछ लोग को लग सकता है कि स्पेस से रिटर्न होने के लिए भी rocket का इस्तेमाल किया जाता होगा, लेकिन आपको बता दें कि वापसी के दौरान spacecraft के पास ना ही इतना फ्यूल होता है ना ही rocket, क्योंकि इन्हें तो लॉन्च के बाद अलग कर दिया जाता है। तो फिर अंतरिक्ष यात्री नीचे कैसे आते हैं? तो साथियों, यहाँ काम आते हैं स्पेस शटल यानी spacecraft, जो करीब 17,500 मील प्रति घंटे की रफ्तार से पृथ्वी की ओर बढ़ते हैं और पृथ्वी की कक्षा के चारों ओर चक्कर काटते हुए धीरे धीरे पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं। इस एंट्री की प्रक्रिया space travel की सबसे मुश्किल प्रक्रिया होती है, क्योंकि इस दौरान spacecraft को वायुमंडल की गर्म हवाएं और उनके प्रेशर और फ्रिक्शन का सामना करना पड़ता है। इस हीट का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि अगर इस spacecraft की जगह हवाई जहाज को अंतरिक्ष से वायुमंडल में एंट्री कराई जाए तो वो चुटकियों में जलकर राख हो जाएगा। इसी हीट से बचने के लिए spacecraft की ऊपरी और निचली सतह के साथ पंखों पर भी एक खास तरह की हीट रेजिस्टेंस कोटिंग लगाई जाती है। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि 2003 में जिस कोलंबिया स्पेस शटल में कल्पना चावला और कुछ अन्य एस्ट्रोनॉट्स सवार होकर पृथ्वी पर आ रहे थे, लॉन्च के दौरान उसके पंख से ये हीट रेजिस्टेंस कोटिंग उखड़ गई थी, जिस वजह से वायुमंडल की गर्मी ने अंतरिक्ष यात्रियों के साथ पूरे spacecraft को ही कुछ पलों में जलाकर राख कर दिया। खैर, जैसे जैसे spacecraft पृथ्वी के वातावरण में दाखिल होकर धरती की ओर बढ़ने लगता है, वैसे वैसे ये जमीन के पैरेलल उड़ने लगता है और फिर आता है लैंडिंग का समय, जो पायलट एस्ट्रोनॉट्स के लिए चुनौती से कम नहीं होता, क्योंकि हवाई जहाज की तरह spacecraft को एयरपोर्ट के रनवे पर ही लैंड कराया जाता है और लैंडिंग के दौरान इसके नीचे की ओर लगे पहिए खुल जाते हैं। लेकिन एक एरोप्लेन के मुकाबले spacecraft की स्पीड काफी ज्यादा होती है, इसलिए लैंडिंग के दौरान रफ्तार कम करने में मदद करने के लिए इसमें पीछे की ओर एक पैराशूट भी खुल जाता है। हालांकि अपोलो, जेमिनी, सोयुज और मर्क्यूरी जैसे कुछ spacecraft की लैंडिंग समुद्र में भी कराई गई थी, लेकिन इससे spacecraft के पानी में डूबने का खतरा बना रहता है, इसलिए अब इस तरह के लैंडिंग नहीं करवाई जाती। तो इस प्रकार आपने जाना कि अंतरिक्ष में जाने और वापस आने की प्रक्रिया में कितनी भारी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। खैर, spacecraft की लॉन्चिंग और लैंडिंग वैसे आपको कौन सी प्रोसेस सबसे ज्यादा मुश्किल लगी, कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो, हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।